पर बात करेंगे Malaysia T twenty super series जो C S versus W W के बीच खेला जाएगा। एक चीज़ खास बात है कि इस सीरीज में फिक्सिंग का कोई असर नहीं है, ये अच्छी बात है। आप अपने अनुसार अपने मेहनत के बल पे टीम बनाओ, अच्छी टीम रही तो विन, नहीं तो लॉस, ये तो होता ही रहता है। तो ये एक अच्छी चीज़ है। इनके अलावा असम टी ट्वेंटी भी लगातार कवर करते हैं तो अच्छा जाता है। आज मैंने कवर नहीं किया था शायद, तो कोशिश होगा कि इस मुकाबले को कवर कर। ये तीन मुकाबले हमारे रिडार में है कि मैं इन तीनों को कवर करूं, लेकिन पहला जो है यहाँ से C S versus W W, अगर यदि आप इस मुकाबले को हमारे साथ खेलना चाहते हैं तो हमारे टेलीग्राम चैनल को आपको ज्वाइन करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि वहाँ पर मिलेगा आपको फाइनल टीम, जिस टीम से मैं खुद खेलता हूँ, जीएल का टीम, हर चीज़ आपको टेलीग्राम चैनल पर उपलब्ध मिलेगा। जी हाँ मेरे भाई, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक होगा या फिर वीडियो के फर्स्ट कमेंट जो होता है वहाँ पर लिंक होगा। ब्लू कलर में सौरभ सामाजिक चौरासी, उसी पे क्लिक यानी टच करोगे सीधे हमारे टेलीग्राम चैनल पचपन के सब्सक्राइबर वाले पे आ जाओगे। बिल्कुल फ्री में आपको टीम वगैरह हर अपडेट मिल जाएगा। जी हाँ मेरे भाई, सीएस की टीम जो है आज मुकाबला एक ऑलरेडी खेला। यहाँ पर देख सकते हो एक सौ इक्यासी रन नौ विकेट के नुकसान पर राजकुमार राजेंद्रन ने कमाल की बल्लेबाजी करता है मेरे भाई, काफ़ी आक्रामक है। पावर प्ले में ही छक्के चौके में डील करता है और पावर प्ले में ही निपट जाता है। सैयद रहमतुल्लाह ठीक ठाक प्लेयर है, लेकिन खास फॉर्म में नहीं चल रहा। हसन मासूद की बात किया, उनतीस का योगदान दिया, लेकिन ये गेंदबाजी नहीं कर रहे हैं, इस वजह से ट्राई करेंगे कैप्टन बीसी के लिए ज़्यादा फॉरबल दावेदार नहीं होगा। मोहम्मद अरीफ जमालुद्दीन ये ठीक ठाक लय में ज़रूर चल रहे हैं, लेकिन इनकी गेंदबाजी जो ये पार्ट टाइम गेंदबाजी करते हैं, इस वजह से याद रखना कि हयात दुरानी दोनों चीज़ ये ज़रूर करते हैं, लेकिन कुछ खास लय में नहीं है। वैसे ट्राई करेंगे कैप्टन बीसी के लिए, जीएल पे ज़्यादा बेहतर रहेगा। पीटर ऐसा ये भी ठीक ठाक ऑलराउंडर है, बल्लेबाजी गेंदबाजी दोनों करता है, क्रिकेट करियर पे ये ओपन आता था, ये भी ठीक ठाक चॉइस रहेगा, ट्राई करना। मोहम्मद अरीफुल रहमान जीएल पर ट्राई करना। पी पावर ये स्मॉल लीग के लिए बढ़िया रहेगा, ठीक ठाक थोड़ा स्लोवर का इस्तेमाल करता है, मीडियम फास्ट गेंदबाज है। केन्नी की बात की जाए, ये एक बढ़िया यॉर्कर गेंदबाज है। कितने गेंदबाज खेलते हैं ये बड़ा सवाल रहेगा, क्योंकि बहुत सारे गेंदबाज इनके टीम में खेलते हैं और एक्सपेरिमेंट हो जाता है। आई हुसैन, एम सलमान चार चार ओवर ये कन्फर्म डालना चाहिए। केन्नी की बात की जाए, दो ओवर इन्होंने जरूर डाला, पिटाई अच्छा खासा पड़ा। कि हयात दुरानी लास्ट में एक बोल्ड भी किया था, लेकिन वो शायद नो बॉल था क्या था पता नहीं, अंपायरिंग भी थोड़ा सा निराशाजनक चल रहा है। पी ऐसा दो ही ओवर डाला, एक विकेट ले गया। पी पावार की बात की जाए, इन्होंने दो ओवर डाला, एक विकेट ले गए, लेकिन पी ऐसा को ओवर देना चाहिए। ठीक ठाक ये गेंदबाजी कर रहे थे अच्छे इकोनॉमी के तहत। इनके अलावा दोस्तों डब्ल्यू डब्ल्यू टीम की बात के सामने वाली टीम को एक सौ उनचास रनों के अंदर वो आउट कर देती है। कैसे करती है मेरे भाई, चलिए देखते हैं। रिजवान हैदर दो ओवर में सत्ताईस रन दे देता है। अरे उल्लाह की बात की एक ओवर में दस रन, दोनों फास्ट गेंदबाज महंगा साबित होता है। इन उल्लाह को दिया जाता है तीन ओवर, ये अच्छा खासा करता है, हालांकि विकेट नहीं लेता है लेकिन दबाव बनाता है। हसनैन अहमद तीन विकेट ले जाता है मेरे भाई। नवीद अहमद एक क्वालिटी स्पिनर है, याद रखना, वैसे महंगा साबित हो गया, एक ओवर में बत्तीस दे दिया गया, लेकिन वो अलग की बात है, लेकिन प्लेयर काफ़ी बढ़िया है। एन उद्दीन की बात किया भाई, क्या गजब की इन्होंने गेंदबाजी की भाई, तीन विकेट ले गए अच्छे इकोनॉमी के साथ। अरसलान सबीर तो ये तो हीरो है, कैप्टन बीसी का तगड़ा चॉइस भी रहेगा, चार विकेट ले गए। एक ऐसा स्पिनर जो कि यॉर्कर स्पिन से यॉर्कर गजब के मारता है। अब जब इनकी बल्लेबाजी आई मेरे भाई, हसनैन अहमद ने ही चवालीस का योगदान दिया, साथ में अरसलान सबीर सस्ते में निपट गए। मोहम्मद यूनस की बात के चौदह, जैसे पार्ट टाइम ये गेंदबाजी करता है। इस कार्तिक की बात के चौबीस में चौबीस, एक छक्के की मदद से। एनुद्दीन ने ग्यारह, एक चौके की मदद से। मोहसिन इड्रिस यहाँ पर बारह, ये ठीक ठाक प्लेयर है, बल्लेबाजी सेक्शन में नज़र रखना। अरीफुल्ला डेथ का बेस्ट माना जाता है गेंदबाज, बल्लेबाजी मिलने पर बल्लेबाजी भी कुछ हद तक कर लेता है। जी हाँ मेरे भाई, चलिए आप कॉम्बिनेशन देखते हैं, लेकिन इससे पहले यदि हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर दो। इनके अलावा कुछ जानकारी लेना हो इंस्टा पे भी मैसेज कर सकते हो, मैं वहाँ पर सारे लोग का रिप्लाई देता हूँ, वो भी शानदार तरीका से। अब चलिए विकेट कीपिंग की बात करें तो विकेट कीपर एस रहमतुल्लाह ही बेस्ट होना चाहिए। हालांकि इस कार्तिक ने सीरीज पे अच्छा किया तो मैं एस रहमतुल्लाह के ऊपर ही जाऊँगा। बल्लेबाजी सेक्शन में देखा जाए मेरे भाई, राजकुमार राजेंद्रन से बेहतर मुझे कोई लगा नहीं। सले सदवन गेंदबाजी अगर यदि ये करता तो फिर ये इंपॉर्टेंट रहता। मोहसिन इड्रिस, मोहम्मद यूनस, इन दोनों में से किसी एक के साथ जा सकते हो। तो पहला नाम यहाँ से राजकुमार राजेंद्रन का था, दूसरा मोहम्मद यूनस, तीसरा मोहसिन इड्रिस, चौथा में सले सदवन। सले सदवन गेंदबाजी करता तो फर्स्ट चॉइस होता। हसनैन अहमद को यहाँ से पिक किया कि हयात दुरानी को, एनुद्दीन को यहाँ से पिक किया हूँ। एस के नहीं याद रखना, यॉर्कर पे यॉर्कर अच्छा खासा जड़ता है और अभी जो इनसे पहले टी टेन सीरीज चला वहाँ अच्छा किया था। मोहम्मद अरीफ जमालुद्दीन पार्ट टाइम गेंदबाजी, फुल टाइम बल्लेबाजी, इनके साथ चाहो तो जा सकते हो, मुझे तो इच्छा है, वो लाइनअप के वक्त देखा जाएगा। पीटर इसाक को पिक किया हूँ, अरसलान शबीर, हसनैन अहमद, अरीफुल्ला पहले गेंदबाजी इनकी टीम करे, डब्ल्यू डब्ल्यू की टीम, फिर इनके ऊपर आप जा सकते हो। रिजवान हैदर भी बुरा गेंदबाज नहीं है, लेकिन थोड़ा सा ये महंगा साबित हो रहा है। वैसे तो मलेशिया के इंटरनेशनल गेंदबाज है मेरे भाई। मोहम्मद सलमान, आई हुसैन, इनके अलावा पी पवार यहाँ से इंपॉर्टेंट रहेगा। इन्होंने तीन ओवर गेंदबाजी की मेरे भाई, क्या कमाल की गेंदबाजी की, जहाँ पर फास्ट गेंदबाज सारे पिटाई पड़ रहे थे, इन्होंने तीन ओवर में मात्र उन्नीस रन दिया। नवीद अहमद जीएल का सबसे बड़ा ट्रम्प कार्ड, सबसे बड़ा ट्रम्प कार्ड होने वाला इनका करियर रिकॉर्ड बहुत बढ़िया। जब ये विकेटें लेता है ना मेरे भाई, तीन चार विकेटें ले जाता है। तो लाइन अप जो फाइनल टीम दूंगा, थोड़ा सा मैं रिस्क लूँगा, रिस्क के साथ दूंगा। देखो मुझे जो बेहतर कैप्टन बीसी लगा, मैंने यहाँ पर इन दोनों को ऊपर गया, दोनों को रिवर्स भी कर सकते हो कैप्टन बीसी। अदर चॉइस की बात की जाए तो ये लोग भी अदर में आता है, लेकिन इन दोनों से बेहतर कोई नहीं। फिलहाल के लिए वीडियो को यहीं समाप्त करता हूँ। आशा करता हूँ भगवान की कृपा से हम लोगों का रिजल्ट बेहतर जाए। आप लोग भी भगवान से यही दुआ करो।